और स्रावस्ति जंपत में ठगी का एक संसरी खेज मामला सामने आया है जहां पर कुछ ठगों ने घर में रह रहे ही अकेली महिला से गहने साफ करने के बहाने चक्मा देकर गहना लेकर फरार होए घटना एकोना थाना छेट के बाइपास एकोना की है जहां पर आगुसर साफ करने के बहाने ठग गिरों ने करीब तेल लाख हुपे के आगुसर बढ़ा लिए पताया जाता है कि रिटायर सरकारी अध्यापका के घर में बाइक सवाल दो यूप पहुचे और डिटैलिजन पाउडर दिखाने लगे तभी महिला को आगुसर साफ कराने का जहासा दिया महिला उसके जहासे में आगी और अपने गले में पहने सोने के चैन को साफ करने के लिए उससे दे दिया उसने गहना लेकर केमकल में डाल दिया फिर गरम पानी लाने के लिए घर में भेज दिया घर में जाने के बाद केमकल से गहने निकालकर ठक भरार हो गए आप भुजर की किमत करीब डेड़ लाग वे बताई जा रही है वह इस तुचना पर फोक्षी पुलिएस ने आसपास के CCTV फोटेज को खनाल कर कारवाई में जूट गई है क्या नाम है अपका अंगूरा वेगम अच्छी रता हिए अभी कुछ लोग आप आपके आए थे और ठगी करके चले गए हैं कैसे क्या पुरी गटना बताई बाहर हम बैटे लान में अपने तो एक लोग आया कहा कि मैं कंपनी के तरफ से आया हूं टाइल साफ करने वाला प तो एंदर चलाया है तो उच्छे पास अंगूरा अपने खुद का निका रहा हूं साफ करके दिखाया और तो तो मुझको पैड़र दिया तो जो पोड़र दिया उसको जो हम अपना चान लेकर के अपने हाथ से साफ करने लगे तो मुझसे आकर कि आजिए इसे ने अई पताने कि जब उसको खोला गया तो उसमें मेरा चैन नहीं था उसमें कंकट पत्थर भरा हुआ था जो चैना आपने दिया उसको साफ करने के लिए कितनी कीमत होगी उसकी उसकी कितना गराम था उसकी वह वह 20-22 गराम का रहा हुआ अच्छा यह दो लोग आय थे किसी को पहच जाला था एक बैक पत्ल छोटा सा लिये हुए था और हाथ में कुछ भीम का साफ करने वाला और पोर्डर काई तरा के लिये हुए था और फिर दूसरी थोड़ी दिर वादे का और आद मुस्वी के साथ आया वो सफेद पैंट सर पहने था एक तीका लगाया हुए था जो न और वो जा चुका था इसके गाड़ी में आहto मेरा तब तक एक लड़का अगया उदसे हम कहें कि इसमें तो हाई नहीं गार तौ चलुक अनल तो गाड़ी में नहीं लगा वह था और वो जा चुका था तो ज़्त अट रहा है अम लोग अप्लिस को सुझना सादिक है पुल